दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये दो इंजेक्शन लगाते ही गाय भैंस तुरंत हीट में आती हैं। जी हाँ दोस्तों, मात्र दो इंजेक्शन लगाकर आपकी चाहे गाय भैंस बड़ी हो, चाहे फर्स्ट टाइमर हो, पड़ियाँ हो, वो सभी तुरंत हीट में आ जाएंगी। क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो जो बहुत सारे भाइयों के बार बार कमेंट्स आते रहते थे, फ़ोन पर भी बार बार पूछते रहते थे कि सर हमारी गाय भैंसे हीट में ही नहीं आ रही, प्रेग्नेंट तो तब होंगी। तो दोस्तों, मात्र ये दो इंजेक्शन जो आज की वीडियो में बताऊंगा वो लगाकर आप अपनी गाय भैंस को तुरंत हीट में ला सकते हैं। चाहे उनमें कोई भी समस्या हो, चाहे बच्चेदानी में कोई इन्फेक्शन हो या फिर बच्चेदानी के अंदर कोई गांठ बन गई हो, वो सभी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी और आपकी गाय भैंस तुरंत हीट में आ जाएंगी। तो ये दो इंजेक्शन कौन से है, कब कितने लगाने हैं, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today Farming Zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today Farming Zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि मात्र दो इंजेक्शन लगाने से आप अपनी गाय भैंस को तुरंत हीट में ला सकते हैं। तो वो दो इंजेक्शन कौन से हैं वो बाद में बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि कौन-कौन से हालात में, कौन-कौन सी स्थिति में आप ये दो इंजेक्शन लगाकर अपनी गाय भैंस को तुरंत हीट में ला सकते हैं। तो दोस्तों, इनमें पहला है जो दोस्तों आपकी फर्स्ट टाइमर पड़ियाँ होती है, कटड़ियाँ होती हैं छोटी, तो उनमें ज़्यादातर ये समस्या देखी जाती है कि आप उनको चाहे देसी दवाई दिलवा लो, चाहे अंग्रेजी दवाई दिलवा लो, चाहे मेडिकल में इलाज करवा लो, लेकिन वो हीट में ही नहीं आ पाती है। तो इस तरह की फर्स्ट टाइमर पाडी कटड़ियों को ये दो इंजेक्शन लगाकर आप उनको तुरंत हीट में ला सकते हैं। दूसरी दोस्तों, चाहे बड़ी भैंसें हो, चाहे ये फर्स्ट टाइमर पाड़ियाँ हो, आप उनको सभी तरह की दवाइयाँ दिलवा चुके हैं, देसी नुस्खे भी उन पर आजमा चुके हैं, इंजेक्शन वगैरह भी लगवा चुके हैं, फिर भी वो हीट में नहीं आ रही है तो ये दो इंजेक्शन लगाकर आप उनको भी हीट में ला सकते हैं। तीसरा दोस्तों, जो गाय भैंसे प्रॉपर हीट में नहीं आती है, साइलेंट हीट में रहती है, आपको पता ही नहीं चलता, वो मतलब रेंगती ही नहीं है, रेंगेंगी नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि वो हीट में है या नहीं। तो इस तरह की स्थिति अगर आपकी गाय भैंसों में है तो उसको भी ये दो इंजेक्शन लगाकर आप हीट में ला सकते हैं। चौथा दोस्तों, कई बार भैंसें बांझपन में चली जाती हैं और आप उनको कुछ भी करवा लो, चाहे कितनी भी दवाई दिलवा लो, चाहे कितने भी देसी नुस्खे उन पे आजमा लो, वो ना हीट में आती हैं और फिर प्रेग्नेंट होना तो दूर की बात है, गाभिन भी नहीं हो पाती है। तो इस तरह की गाय भैंसों को भी आप ये दो इंजेक्शन लगाकर उनको हीट में ला सकते हैं। पांचवा दोस्तों, कुछ गाय भैंसें ऐसी होती है जो थोड़ा बहुत मामूली सा डिस्चार्ज डालती रहती है, पानी डालती रहती है, जिसका आपको कभी पता चल गया कभी नहीं चला, तो मतलब वो भी प्रॉपर हीट में नहीं आती है। तो उस तरह की भैंसों को भी ये दो इंजेक्शन लगाकर आप हीट में ला सकते हैं, गाय हो तो उनको भी ला सकते हैं। छठा दोस्तों, कई बार क्या होता है कि बच्चेदानी में कोई गांठ बन जाती है, तो ये तीन तरह की गांठें होती है दोस्तों, चाहे तो फोलिकुलर सिस्ट कह लो, चाहे ओवेरियन सिस्ट कह लो, चाहे जो तीसरी प्रकार की जो सिस्ट होती है, गांठ होती है, चाहे वो हो, तो उस तरह की स्थिति में भी आप ये दो इंजेक्शन लगाकर अपनी गाय भैंसों को प्रॉपर हीट में ला सकते हैं। तो दोस्तों वो दो इंजेक्शन कौन से है वो बताने से पहले आपको थोड़े से जो जर्नल प्रोटोकॉल है, जो साधारण सावधानियां है, वो ज़रूर बरतनी होगी। वो क्या है कि आपने अपने पशु की समय समय पर डीवार्मिंग करनी ज़रूरी है। ब्याने के 21 दिन बाद पहली डीवार्मिंग की जाती है, उसके बाद हर तीसरे महीने डीवार्मिंग की जाती है। अगर आपकी प्रेग्नेंट है तो उस हिसाब की दवाई दीजिए, उस हिसाब की गोली दीजिए। अगर नॉन प्रेग्नेंट है, गाभिन नहीं है, तो उस हिसाब की गोली दीजिए, लेकिन समय पर डीवार्मिंग ज़रूर करिए। दूसरा दोस्तों, जब भी आप ये डीवार्मिंग की गोलियां या दवाइयाँ अपने पशुओं को देती हैं तो वो सीधे पशु के लीवर पर अटैक करती है, पशु के लीवर को कमज़ोर करती है, पशु खाना पीना कम कर देता है और दूध भी कम कर देता है। तो जब भी आप अपने पशुओं को ये डीवार्मिंग की दवाइयाँ देते हैं तो उसे 10 दिन तक कोई भी अच्छी कंपनी का लीवर टॉनिक ज़रूर दें। सामने आप कुछ कंपनियों का लीवर टॉनिक देख सकते हैं, इनमें से कोई एक आप अपने पशु को 10 दिन तक ज़रूर दें।
तीसरा दोस्तों, जो आपके पशुओं में ये गाभिन ना होने की या हीट में ना आने की समस्या है, वो ज़्यादातर मिनरल्स की कमी के कारण देखी जाती है। तो आपने अपने पशु को अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर भी ज़रूर देना चाहिए। तो दोस्तों, ये तीन चीज़ें हैं जो आपने ज़रूर अपने पशुओं को करनी चाहिए। इनका कोई नुकसान भी नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा है, दूध बढ़ता है इनसे। और आपकी गाय भैंसों में जो ये समस्या होती है हीट में ना आने की या गाभिन ना होने की, उससे भी आपकी गाय भैंसों को बचाती है। तो ये ज़रूर करने चाहिए तीन काम तो आपने। अब आते हैं इलाज पर। मात्र दो इंजेक्शन लगाकर आप अपनी गाय भैंसों को हीट में ला सकते हैं। उनमें पहला इंजेक्शन दोस्तों आपने मल्टी मिनरल्स का देना होता है, चिलेटेड मिनरल्स का इंजेक्शन, जो कि स्टीम वेट आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें साल्ट होता है, जिंक, मैग्नीज, सिलीनियम, कॉपर। ये स्टीम वेट ही ज़रूरी नहीं है, आप किसी और कंपनी का जिसमें ये सभी साल्ट है, जिंक है, मैग्नीज है, सिलीनियम है, कॉपर है, वो तो दूसरी कंपनी का भी आप दे सकते हो, लेकिन ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। जो स्टीम वेट इंजेक्शन है दोस्तों, इसकी डोज क्या रहेगी, इसकी दो साल से बड़ी अगर पड़ियाँ हैं या भैंसें हैं उनमें डोज होती है एक एम एल पर सौ किलो बॉडी वेट, यानी कि आपका पशु सौ किलो का है तो एक एम एल लगेगा, और 200 किलो का है तो दो एम एल लगेगा, 300 किलो का है तो तीन एम एल, चार सौ किलो का है तो चार एम एल, पाँच सौ किलो का है तो पाँच एम एल, उससे ज़्यादा आपने नहीं लगाना है। और आपने तो बिल्कुल ही नहीं लगाना है दोस्तों। मैं जब भी आपको कोई इंजेक्शन वगैरह बताऊँ या दवाइयाँ वगैरह बताऊँ, वो आपने आपके नज़दीक में जो डॉक्टर हैं या फिर पशु चिकित्सक हैं, सरकारी डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें और उसी से पूछकर इंजेक्शन उसी से लगवाएं। आपने खुद डॉक्टर नहीं बनना है। तो दोस्तों ये एक एम एल पर सौ के जी बॉडी वेट के हिसाब से स्टीम वेट इंजेक्शन आपने इंट्रामस्कुलर रूट से लगाना है। सब कट रूट से भी लगा सकते हैं, दोनों रूट से आप लगा सकते हैं। और ये सिर्फ इसका सिंगल डोज लगाना होता है, रिपीट नहीं करना होता है। तो ये दोस्तों क्या काम करता है, ये जो आपके पशुओं में कंसेप्शन रेट होती है उसको बढ़ाता है, यानी कि आपके पशुओं में गर्भ धारण करने की शक्ति को बढ़ाता है, और जिससे आपका पशु जल्द से जल्द गर्भ धारण करता है। और फिर और जो रिपीट की समस्या होती है, बार-बार फिरने वाली समस्या होती है, उससे भी छुटकारा दिलाता है।
दूसरा दोस्तों, आपने एक हार्मोनल इंजेक्शन लगाना है। एक साइड में आपने ये लगा दिया तो दूसरे साइड में आपने वो लगाना है। इंजेक्शन का नाम है वेटमेट, जो कि कारगिल कंपनी का आता है, जिसमें क्लोप्रोस्टेनोल साल्ट होता है। तो दोस्तों, इस साल्ट का ये ज़रूरी नहीं आप वेटमेट ही लगाओ, कोई और कंपनी का भी लगा सकते हैं, लेकिन साल्ट यही होना चाहिए, क्लोप्रोस्टोनोल। तो ये दोस्तों हीट में लाने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त इंजेक्शन है। ये आपने दो एम एल लगाना है अपने पशु को, और ये आपने इंट्रामस्कुलर सिर्फ सिंगल रूट से लगाना है, सिंगल डोज लगाना है, इंट्रामस्कुलर ही लगाना है। एक तरफ आप पहले वाला लगा दीजिए, दूसरी तरफ ये लगा दीजिए, यानी कि गर्दन पे लगा रहे हैं तो एक तरफ आप स्टीम वेट लगा दीजिए, दूसरी तरफ ये लगा दीजिए वेटमेट। पुट्ठे पे लगा रहे हैं तो पुट्ठे पे भी एक तरफ आप स्टीम वेट लगा दीजिए, दूसरी तरफ ये वेटमेट लगा दीजिए। तो दोस्तों ये दोनों इंजेक्शन सिंगल डोज आपने लगाने हैं, बार बार रिपीट नहीं करने हैं। तो दोस्तों ये दोनों इंजेक्शन लगाते ही कुछ गाय भैंसें तो मात्र तीन घंटे में ही हीट में आ जाती हैं और कुछ गाय भैंसें बारह घंटे तक ले लेती है। कुछ कुछ जो ज़्यादा अड़ियल गाय भैंसें होती है, जिनमें ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो वो तीन दिन यानी कि बहत्तर घंटे तक ले लेती है, लेकिन हीट में ज़रूर आती हैं। तो दोस्तों फिर भी अगर कोई और कमी है या फिर कोई बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है और 10 दिन तक आपने वेट करना है, 10 दिन तक अगर आपका पशु किसी भी तरह से हीट में नहीं आता है तो आप ये दोनों इंजेक्शन 10 दिन के बाद फिर से रिपीट कर सकते हैं, वही डोज आपने देनी है, तब तो आपका पशु हीट में आ ही जाएगा।